इस वक्त हम मौजूद हैं गाजियाबाद के यूपी गेट पर, जहां पर धरना चल रहा है किसानों का और बड़ी संख्या में किसान यहां लगातार पहुंच रहे हैं। दिन प्रतिदिन यहां पर किसानों की संख्या बढ़ती जा रही है। मैं दिखाना चाहूँगा कि यहां पर कई लेयर में यानी कि बैरिकेडिंग लगाई गई है और कटीले तार लगाए गए हैं यहाँ पर, ताकि किसान जो दिल्ली की सीमा में प्रवेश ना कर सकें। लेकिन किसानों की जिस तरह से संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, उससे साफ तौर पर नज़र आ रहा है कि कहीं ना कहीं जो दिल्ली पुलिस या हमारी या यूपी पुलिस जो किसानों को रोकने के प्रयास कर रही है, लेकिन वो पूरी तरह से किसानों के सामने धराशायी होते नजर आ रहे हैं। क्योंकि मैं ये भी दिखाना चाहूँगा, कैमरामैन से गुजारिश करूँगा ज़रा दिखाएं, यहाँ पर जहाँ मैं खड़ा हुआ हूँ, यहाँ एक ये जो कीलों की लेयर बनाई गई थी, कीलों के फट्टे लगाए गए थे और ताकि जो ट्रैक्टर हैं, इसको टायर किलर बोलते हैं, तो वो यहाँ लगाए गए थे, लेकिन गुरुवार की सुबह ही इनको हटा दिया गया है। और क्यों हटाया गया, क्यों लगाया गया, इसकी जानकारी हम यहाँ के किसानों से करते हैं। काफ़ी संख्या में किसान हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, हम इनसे जानकारी करते हैं। कुछ किसान बस्ती से आए हैं, कुछ किसान punjab से आए हुए हैं। सबसे पहले मैं बस्ती से जो आए हैं इन लोगों से जानकारी करना चाहता हूँ कि इन्हें कब जानकारी मिली और कब यहाँ आए हैं, और ये जो कटीले तार लगाए गए हैं, बैरिकेडिंग लगाई गई है, तो क्या आप रुक पाएंगे दिल्ली में एंट्री करने से? पहले तो मैं ये पूछना चाहूँगा, आप कब आए यहाँ से?
नहीं, मैं कल आया हूँ।
कल आए हैं। क्या सुन कर के आए हैं, क्या सोच कर के आए हैं यहाँ?
मैं ये सुनकर आया हूँ कि जब किसान नेता टिकैत साहब के साथ जो अन्याय हुआ और उनका आंसू जो निकला, दर्द, और एक गुजर, नंद किशोर गुजर के गुंडों ने जो कैंपों पर हमला किया और किसानों को मारना पीटना शुरू किया, और एक सिंधु नाम का जो भाजपा के सांसद के मीडिया है, प्रभारी है, उसने लाल किले पर जो गंदा काम किया और किसान नेताओं को उसको आरोप लगाया गया, हम लोग आग बबूला हो गए, हम लोगों को रहा नहीं गया, हम लोग बस्ती से चल दिए। और पूरे अभी हम लोग आए हैं, पूरी आ रहे हैं लोग।
और ये जास्ती हो रही है किसानों के, ये किसानों ने बनवाया मोदी,
नहीं, जिस तरह से ये कील थी, ये कील लगाई गई हैं, बड़ी बड़ी देखिए मोटी मोटी कील हैं, ताकि टायरों में घुस जाएं, है ना, अंदर ना जा सकें।
ये न्यू लगाई गया यहाँ। हाँ जी, हाँ जी।
तो क्या मान करके चलते हैं कि मतलब आप ये इनसे रुक जाएंगे आप लोग?
इन किला से रुक रहे हैं हम, जब आदेश होगा हाई कमान का, ये शाम हम सब उठ जाएगा इससे और बढ़ जाएंगे दिल्ली में।
कैसे ट्रैक्टर से इसे पार कर पाएंगे, कैसे निकालेंगे?
ट्रैक्टर तो सब पब्लिक इतनी ठा के धर फेंक दिया अलग अगर हट।
इस वक्त मैं मौजूद हूं गाज़ियाबाद के यूपी गेट बॉर्डर पर। मैं दिखाना चाहूँगा मेरे लेफ़्ट साइड में जो ये यहाँ पर किसान बैठे हुए हैं और यहाँ पर एक पंचायत के रूप में यहाँ बैठे हुए हैं। देखिए यहाँ पर यहीं अलाव जलाया जा रहा है, रात और दिन ये अलाव जलाया जाता है, हुक्का चल रहा है। यानी कि इन किसानों का साफ संदेश है कि जिस तरह से किसानों के ऊपर तीन कृषि कानून थोपे गए हैं, वह किसान हित में नहीं है, किसान विरोधी यह कानून है। और मैं बताना चाहूँगा, इस जगह ढाई महीने पहले तक भी खूब गाड़ियां फर्राटे भरती थीं, लगातार यहां पर काफ़ी भीड़ रहती थी, लेकिन आज ऐसा दिखाई दे रहा है कि कहीं ना कहीं जैसे एक मेला लगता है, मेले की तरह गढ़ का मेला यानी कि गंगा का मेला जिस तरह लगता है, तंबू लगाए रहते हैं, ट्रैक्टर ट्रॉलियों में बैठे रहते हैं, इसी तरह से यहाँ पर आज किसान नज़र आ रहे हैं। अभी हम चर्चा करते हैं, यहाँ कुछ किसान हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे हम बात करते हैं। जी, आप कहाँ से आए हैं?
बलसोना तहसील सरधना हाँ जी।
तहसील सरदना। कितने दिन से आप यहाँ बैठे हैं?
यह तो डेढ़ दो महीना हो गया।
दो महीने हो गए।
हाँ जी।
अच्छा, का, कानून अगर जैसे किसान कृषि कानून वापस नहीं लेती है ए, सरकार, तो इस पर क्या कोई समाधान बीच का निकल सकता है?
हाँ, वापस लेना चाहिए।
नहीं, अगर वापस नहीं लेती है और जो तीन कानून जो बता रहे हैं उनमें कोई सुधार किया जाए तो कोई वापस हो सकता है उसमें, मतलब कुछ,
हम यहीं बैठे रहेंगे।
मतलब बस केवल अगर कानून वापस होंगे तभी होगा। हाँ, अच्छा, ये ये यहाँ पर जैसे अब आए यहाँ, कहाँ से आए आप?
गांव उजेड़ा मोदी नगर के पास में। कानून वापसी तो घर वापसी, इससे कम कुछ नहीं।
नहीं है, कानून वापस चाहिए। अच्छा, जैसे अब आपके जो किस, किसान हैं आप लोग, आपके खेत में जो फसल हो रही है वो वो कैसे मैनेज कर रहे हो आप?
फसल बीरबानी है, जक्कत है करू वे गिरे हम यहाँ रहेंगे।
फिलहाल अब जो अभी गेहूं की जैसे बुआई हो चुकी है सबकी, तो अभी लगता है कि कहीं ना कहीं जैसे अब ये धरने पर आप बैठे हो और अगर नहीं समाधान निकलता है तो कब तक बैठे रहेंगे? आगे गेहूं की भी फसल आ जाएगी।
हम बैठे रहेंगे, इतने जिंदगी है हमारी, जो हमारा यो कानून वापस ना होगा जिंदगी भर बैठे रहेंगे।
आ, आप कहाँ से आए हैं? आप बताएंगे बाबूजी कहाँ से आए हैं आप?
धनौरे से।
जी, धौनारा से।
धनौरे से। baghpat.
अच्छा, baghpat से। तो ये जैसे अभी जो कानून की वापसी की बात चल रही है और सरकार मना कर रही है, अगर कोई बीच का समाधान होता है मीटिंग होकर के, तो क्या धरना समाप्त हो सकता है?
नहीं होने का।
जी नहीं।
होनी
जी, आप आप कहाँ से आए हैं?
गांव ढडरा, जिला मेरठ, उत्तर प्रदेश।
अच्छा, यहाँ वैसे अब जैसे बारिश हो जाती है या ठंड पड़ रही है, कैसे आपकी रात बीत रही है?
भैया हमारी तो रात गांव में भी नहीं बीतता है। जब हम रात के बारह बजे नहर में बैठ कर पानी खोल रहा है तो यहाँ क्यों नहीं बैठ सकते सूखे में? ये नेता खोल कर रखो एक दिन रात में बारह बजे पानी इस कोहरे में, जो नू करे हम खेती में तो लिकट गए।
जी जी, आप आप कहाँ से आए हैं सर?
ढडरे से आए जी।
जी,
ढडला गांव।
ढडला से। कितने दिन से यहाँ बैठे हैं धरने पर?
दो ढाई महीने हो गए हमें तो।
दो ढाई महीने हो गए हैं। अच्छा, अब जैसे अभी यहाँ पर आप रहते हैं तो यहाँ जैसे कोई दवाई ववाई की सुविधा या खाने की कोई परेशानी किस तरह की कुछ हो रही है आप लोगों को?
हम तो खुद अपना ले रहे हैं।
तो साथ लेके आए हैं?
हाँ।
टीकरी बॉर्डर में 20 किलोमीटर तक ट्रैक्टरों की लाइनें हैं। शुरू शुरू में तीन तीन ले रहे हैं, आगे दो दो ले रहे हैं और वहाँ पे भी बहुत जनता है। हम इन तीन जो कृषि कानून हैं इनसे बहुत ज़्यादा खफा हैं। ये हमारी जो पुरखों की बनाई हुई ज़मीनें हैं, मेरे को मेरी पिछली सात पीढ़ियाँ याद हैं जो कमाई करके जिन्होंने ज़मीनें बनाई हैं ये, और ये उनको हमारे एग्रीकल्चर सिस्टम को ख़त्म कर देना चाहते हैं और हम ऐसा नहीं होने देंगे।
अच्छा, जिस तरह से अभी ये कानून बना है और आपकी लगातार मांग ये चल रही है कि भाई ये वापस लिया जाए, तो क्या कोई बीच का रास्ता निकल सकता है कि भाई किस तरीके से किसान, कोई दिमाग में आया इस बात का कि भाई कोई समझौता निकालें या समझौता करें, क्योंकि एक तरफ सरकार अड़ी हुई है और एक तरफ आप लोग भी कह रहे हैं कि जी हम जब भी वापस जाएंगे।
देखिए, 150 से ज़्यादा की शहादत किसान दे चुके हैं और उसके बाद भी बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से लंगर लगाकर बैठे इन किसानों को कभी आतंकवादी बोला जाता है, कभी खालिस्तानी बोला जाता है। तो ये देख लीजिए आप, बॉर्डर पर कंटीली तारें लगाई हुई हैं। ये कोई चाइना पाकिस्तान का बॉर्डर थोड़ा ना है, ये तो दिल्ली है। तो किसानों को रोकने
नहीं, ये तो इसलिए लगाई गई ना ताकि जैसे अब 26 जनवरी पर हाल हो गया था, दिल्ली पहुंच गए थे तमाम तर लोग, या गणतंत्र दिवस पर जो उत्पात एक प्रकार से मचा, वहाँ कुछ लोग अवांछित तत्व आए या जो भी आए जिनके द्वारा किया गया, तो इसको ध्यान में रखते हुए शायद पुलिस ने किया हो।
तो किसान तो दिल्ली में जाना ही नहीं चाहते।
उसमें उसमें सर बीजेपी
हमारी लड़ाई सरकार से थोड़ा ना है, हमारी लड़ाई तो ये तीनों काले कानून के खिलाफ है। इनको वापस ले लो तो किसान बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से अपने घर चला जाएगा।
टीकरी बॉर्डर पर लगभग कितनी संख्या में होंगे इस समय किसान?
टीकरी बॉर्डर पे लगभग 25 किलोमीटर से ज़्यादा तक किसान बैठे हुए हैं और और भी किसान आ रहे हैं, जहां गांव में पंचायतें हो रही हैं और किसानों को संबोधित किया जा रहा है और हर गांव में ग्रुप बनाए जा रहे हैं कि 15 या 20 ग्रुप बनाए जा रहे हैं, वो जाएंगे ट्रैक्टर ट्रॉली पे और जब वो वापस आ जाएंगे तो उसके बाद नेक्स्ट जो ग्रुप होगा वो जाएगा। इस।
आप, आप कहाँ से आए हैं?
हम बाराबंकी से आए हैं।
बाराबंकी से। कितने लोग आए हैं आप?
तीन सौ लोग आए हैं बाराबंकी से। हम सोमवार को आए थे, कुछ लोग हमसे पहले आ चुके हैं यहाँ पर। हम सोमवार को यहाँ आए थे, तब यहाँ पर किले विले सब लगी हुई थी। आज जब सुबह आए तो पता चला कि किले हटा ली गई हैं।
तो ये जानकारी करने का प्रयास किया कि किस लिए हटाई गई कील या क्या है?
ये जानकारी तो नहीं हो पाई किस लिए हटाई गई, लेकिन किले हटा ली गई हैं। और पहले वहाँ singhu border पर भी किले लगाई गई, वहाँ पर भी बता रहे थे कि किले लगाई गई, वहाँ तो हम अभी पहुँच नहीं पाए, यहाँ से ज़्यादा दूरी है।
इन तीन कानून में मेन पॉइंट क्या मान के चलते हैं? सबसे बड़ा पॉइंट कौन सा है कि यदि उस पर सरकार मान जाए तो हो सकता है कुछ समझौता हो जाए?
सर तीनों पॉइंट ही ऐसे हैं। एक पॉइंट तो इसमें ऐसे है कि जैसे सरकार जो पहले था कि प्याज जैसे है उसको स्टॉक कर लिया स्टॉकिए ने, और मंडी में रेट बहुत ज़्यादा हो जाता था प्याज का, सरकार छापे मारती थी और प्याज को बाहर निकालती थी, रेट कम हो जाता था। अब तो सरकार ने खुली छूट दे दी अंबानी अडानी को, जितना मर्जी स्टॉक करो, इससे तो आम आदमी मर जाएगा। हम तो उनके लिए भी लड़ रहे हैं, अपने लिए तो लड़ ही रहे हैं सरकार से, हम तो उनके लिए भी लड़ रहे हैं। और जहाँ तक ये किलों का सवाल है जी, इन किलों की वजह से हमारा पानी नहीं आ पाया, आ रहा था यहाँ पे। हमारा जो पानी की समस्या थी या राशन पानी की समस्या थी, ये सरकार हमें दबाने की कोशिश कर रही थी कि इनके पास ना पानी पहुंचे और ना खाने का सामान पहुंचे तो किसान घर चला जाएगा। इस तरह इस दमनकारी नीतियाँ सरकार की नहीं होनी चाहिए, इतनी दमनकारी।
अच्छा, जैसे आपके नेताओं ने कहा है कि 6 तारीख में हम भारत बंद का ऐलान किया है, यानी कि चक्का जाम का ऐलान किया है, तो क्या होगा उसमें, कुछ है आगे रणनीति क्या है?
देखो जी, हम शांति प्रिय तरीके से एम्बुलेंस जैसी ज़रूरी चीज़ों को रास्ता देंगे और और किसी चीज़ को हम तीन घंटे के लिए स्थगित करेंगे और इसमें देश भी हमारा पूरे अच्छे तरीके से साथ दे रहा है।
मतलब ये जो फैसला था वो निर्णय अटल है कि भी छः तारीख में चक्का जाम होगा।
बिल्कुल होगा सर, बिल्कुल होगा। और हम तीन काले कानून जब तक वापस नहीं होंगे हम घर वापसी नहीं हो सकती हमारी। हमारे बच्चे बच्चों का भविष्य हमें अंधकार में लगता है, इसलिए हम यहाँ पे हैं।
ये तमाम किसानों से हमने बात की है, यहाँ यूपी गेट बॉर्डर पर आए हुए हैं, तमाम तरह की इन्होंने चर्चा की है। यहाँ से लेकर टीकरी बॉर्डर तक किसानों ने अपनी बात बताई है कि किस तरह के हालात फ़िलहाल बने हुए हैं। लेकिन जिस तरह से एक तरफ सरकार अपनी जिद पर पूरी तरह से अड़ी हुई है कि कानून वापस नहीं होगा, वहीं किसानों का कहना है कि हर हाल में जब तक बिल वापस नहीं होंगे, यानी कानून वापस नहीं होंगे तीनों, तब तक ये घर जाने वाले नहीं हैं। गाजियाबाद से लोकल वोकल के लिए तेजेश चौहान।